हेलो नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Login Study पर। तो दोस्तों कैसे हो आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज है 21 मार्च और 21 मार्च से Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उनको हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। साथ में ही क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गए उनको भी हम देखने वाले हैं। तो एक बार सभी साथी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे, एक बार सभी फटाफट शेयर कर दो, फिर बढ़ते हैं हम आगे। तो इसमें देखने वाले हैं हम जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 21 मार्च से रिलेटेड उनको, साथ में ही स्टेटिक पॉइंट भी मैं आपको यहाँ पे नोट करवाऊंगा जो भी इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, हाल ही में भारत और सिंगापुर के बीच जोधपुर में कौन सा संयुक्त युद्धाभ्यास संपन्न हुआ है? तो यहाँ पे बात हुई है भारत और सिंगापुर की, जो इनके बीच में युद्धाभ्यास हुआ है अभी, डिफेंस एक्सरसाइज हुई है अभी। तो ये कहाँ पे हुई है? जोधपुर में। तो उसका नाम क्या है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है डेजर्ट नाइट, सेकंड है ओस्ट्रा हिंद, थर्ड है गरुड़ और फोर्थ है बोल्ड कुरुक्षेत्र। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बोल्ड कुरुक्षेत्र, जो कि जोधपुर में संपन्न हुई है। अब यहाँ पे बात हुई है जोधपुर की, तो जोधपुर में और कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है, युद्धाभ्यास कौन कौन से होते हैं, देख लीजिए। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है डेजर्ट नाइट, तो भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना, भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना के बीच में यह जोधपुर में संपन्न होता है। इसके अलावा गरुड़ एक्सरसाइज, ये भी जोधपुर में ही संपन्न होती है। किसके बीच में? भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना के बीच में। ठीक है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए सभी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि सेशन अच्छा लग रहा है तो एक बार सभी लाइक कर देंगे, एक बार सभी लाइक कर देंगे। फिर बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने हाल ही में किन जिलों में स्पोर्ट्स स्कूल खोलने की घोषणा की है? तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने हाल ही में किन जिलों में स्पोर्ट्स स्कूल खोलने की घोषणा की है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है चूरू, पाली, अलवर, सीकर, पाली, हनुमानगढ़, कोटा, बूंदी। इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे option number first Churu Pali यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बात हुई है स्पोर्ट्स स्कूल की, तो स्पोर्ट्स स्कूल, पहला स्पोर्ट्स स्कूल कब खोला गया था? देख लीजिए एक बार। राजस्थान का प्रथम स्पोर्ट्स स्कूल बीकानेर में, बीकानेर में खोला गया। इसके अलावा नेक्स्ट अभी और फ्यूचर में खोले जाएंगे, कहाँ पे खोले जाएंगे? जोधपुर और उदयपुर। तो देख लीजिए ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जोधपुर और उदयपुर में फ्यूचर में आपके स्पोर्ट्स स्कूल खोले जाएंगे। इसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट डाउन कर लेना सभी।
इसकी जो स्पोर्ट्स स्कूल खोला गया है इसकी लागत कितनी है? एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको हर सिचुएशन के लिए तैयार होना है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा दस करोड़। दस करोड़ की लागत से स्पोर्ट्स स्कूल खोला गया है। कहाँ पे? चूरू और पाली में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, किस राज्य को पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन मिली है? यहाँ पे इलेक्ट्रिक ट्रेन मिली है, इसका सेंस क्या होगा कि किस राज्य में पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन शुरू की गई है? उत्तराखंड, मणिपुर, मेघालय और असम। राइट आंसर क्या होगा इसका? सभी को कमेंट में लिखना है राइट आंसर क्या होगा इसका। तो ऑप्शन नंबर सी मेघालय यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे बात हुई मेघालय की, तो आपको बताना है मेघालय के मुख्यमंत्री का क्या नाम है। मेघालय के मुख्यमंत्री का क्या नाम है बताइए सभी। तो मेघालय के मुख्यमंत्री कौन हो जाएंगे? कोनराड संगमा। लिख देता हूँ मैं यहाँ पे एक बार, कोनराड संगमा ये आपके मेघालय के मुख्यमंत्री हो जाएंगे, ध्यान रखना है सभी। इसके अलावा मेघालय की राजधानी क्या है? मेघालय की राजधानी क्या है? तो शिलोंग, शिलोंग मेघालय की राजधानी हो जाएंगी। देख लीजिए मैप में एक बार, शिलोंग मेघालय की राजधानी हो जाएंगी। अब देख लीजिए इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे ने घोषणा की है कि मेघालय को मार्च 2023 में पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन मिली है। इसके अलावा ध्यान रखना है आपको एनएफआर, ये पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे का नाम है, ने 15 मार्च 2023 को दुधनाई दीपातर लाइन सेक्शन और अभयपुरी पंचरत्न डबल लाइन सेक्शन का विद्युतीकरण कर लिया गया है, यहाँ पे कनेक्शन कर दिया गया है, इसका मतलब ये है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग। इसके अलावा सीएम कौन है? कोनराड संगमा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। भारतीय software company Tata consultancy services TCS के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? आपने टीसीएस के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है सुंदररमन राममूर्ति, बी है रोहित जावा, सी है के कीर्ति वासन, डी है बी वी आर सुब्रमण्यम. तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के कीर्ति वासन। इन्हीं को अभी टीसीएस का नया एमडी एंड सीईओ बनाया गया है, आपको ध्यान रखना है। अब बात हुई यहाँ पे टीसीएस की, तो टीसीएस की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ। एक अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ को टीसीएस की स्थापना हुई थी। इसके अलावा टीसीएस का मुख्यालय कहाँ पे है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है टीसीएस का? मुंबई, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। ये देख लीजिए, ये कीर्ति के कीर्ति वासन है, ये के कीर्ति वासन है जो टीसीएस के नए एमडी एंड सीईओ बनाए गए हैं। सभी को ध्यान में रखना है ये बात।
लाइक करते जाइए यदि आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए एक बार। नेक्स्ट आपका अगला क्वेश्चन, शिक्षा मंत्रालय के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? आपको बताना है कि किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है। साक्षरता दर का क्या मतलब है यहाँ पे? सबसे कम पढ़े लिखे कौन से राज्य में है, इसे समझ लीजिए आप। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए, बिहार। बिहार यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, जिसकी साक्षरता दर सबसे कम है। अब यहाँ पे बात हुई है साक्षरता दर की, तो देख लीजिए इंपॉर्टेंट पॉइंट, शिक्षा मंत्रालय द्वारा साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार इकसठ पॉइंट आठ प्रतिशत में सबसे कम साक्षरता है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश पैंसठ पॉइंट तीन प्रतिशत और राजस्थान तीसरे स्थान पर है, राजस्थान जिसकी साक्षरता सबसे कम है। देख लीजिए एक बार। इसके अलावा आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा, जा सकता है, साक्षरता सबसे अधिक किस राज्य की है? तो केरल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना है सभी को। अब बात हुई है बिहार की, तो बिहार की राजधानी क्या होगी? पटना। पटना बिहार की राजधानी होगी, ध्यान रखना है सभी को। नेक्स्ट बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर छः देखिए, यूक्रेन को लड़ाकू विमान उपलब्ध कराने वाला नाटो का पहला देश कौन सा बना है? बताना इसका राइट आंसर क्या होगा। डेनमार्क, रोमानिया, लग्जमबर्ग और पोलैंड। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर क्या होगा? Option number D, Poland. Poland ने क्या कराया है यहाँ पे अभी यूक्रेन को लड़ाकू विमान उपलब्ध करवाए हैं, तो ये नाटो का पहला देश बन गया है। तो अब बात हुई है नाटो की, तो नाटो में कितने देश हैं? तो नाटो में तीस देश है। इसके अलावा नाटो की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनचास। और नाटो का पूरा नाम क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन इसका पूरा नाम हो जाएगा। इसके अलावा नाटो का मुख्यालय कहाँ पे है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में इसका मुख्यालय हो जाएगा। अध्यक्ष कौन है नाटो के? जेंस स्टोल्टेनबर्ग। और इसके अलावा मैंने बताया था नाटो में कितने देश है? तीस देश हो जाएंगे नाटो में। देख लीजिए एक बार, पोलैंड के राष्ट्रपति आंद्रेज डूडा ने आने वाले दिनों में चार सोवियत युग के मिग उनतीस लड़ाकू जेट विमानों को यूक्रेन में भेजने की घोषणा की है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा स्लोवाकिया ने भी घोषणा की कि वह आने वाले हफ्तों में यूक्रेन को तेरह मिग उनतीस लड़ाकू विमान भेजेगा। तो देख लीजिए फ्यूचर में भी इसको लड़ाकू विमान और मिलेंगे, तो आपके क्वेश्चन और बनेगा बाद में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, तेईस से चौबीस मार्च 2023 को यहाँ पे देख लीजिए एक बार, तेईस से चौबीस मार्च 2023 को राजस्थान मेगा जॉब फेयर का आयोजन कहाँ किया जाएगा? आंसर बताना इसका क्या होगा। डूंगरपुर, भरतपुर, जयपुर और सीकर। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भरतपुर, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे बात हुई है भरतपुर की, तो अभी हाल ही में भरतपुर में कौन सा जिला बनाया गया है? भरतपुर में कौन सा नया जिला बनाया गया है? तो यहाँ पे डींग, डींग भरतपुर में नया जिला बनाया गया है। कल ही हमने पढ़ा था ये, तो सभी को ध्यान रहना चाहिए। इसके अलावा भरतपुर में और कौन कौन से स्थल है देख लीजिए, केवलादेव नेशनल पार्क, इसके अलावा लोहागढ़ का किला भी भरतपुर में है। इसके अलावा डींग पैलेस ये भी भरतपुर में स्थित है, सभी को ध्यान रखना है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है और जितना हो सके डिटेल के साथ लिखना है। तो क्वेश्चन है आपके लिए, हाल ही में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में पहले स्थान पर कौन सा देश है? आपको बताना है, कल ही पढ़ाया था ये तो हमने। वैश्विक आतंकवाद आतंकवाद की लिस्ट में कौन सा देश प्रथम नंबर पर है? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत और बांग्लादेश। राइट आंसर आपको कमेंट में लिखना है, ठीक है ना दोस्तों। इसके अलावा देख लीजिए ये और भी क्लासों का टाइम टेबल है। Current affairs की क्लास नौ बजे लगती है। इसके अलावा जीके की क्लास आपकी बारह बजे चल रही है, हिंदी की क्लास तीन बजे, शिक्षण अभिरुचि की क्लास ये भी जल्द हो जाएंगी। इसके अलावा रीजनिंग और जीके की क्लास सात और आठ बजे चल रही है, ठीक है दोस्तों। आ, ये था आज का हमारा सेशन। I hope आपको अच्छा लगा होगा, और यदि अच्छा लगा हो तो इसे जो भी पीटीटी और BSTC की तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थी उनके साथ भी शेयर करना है। अभी तो कई जने फॉर्म चालू है लेकिन पढ़ना शुरू नहीं किया है, तो सभी के साथ शेयर कर देना है, ठीक है ना दोस्तों। और लाइक कर देना और जो भी डाउट हो कमेंट में लिख देना। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना, Login Study के नाम से आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, तो सभी ज्वाइन हो जाना। तो आज का सेशन यही एंड करते हैं। Thank you.